So hello guys, welcome back to the channel and I hope all of you guys are doing absolutely fine. So आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एंड एक्साइटिंग टॉपिक के बारे में। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से जाइए और सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर लीजिए। और अगर आप मुझे Instagram में फॉलो नहीं किए हो तो फटाफट जाओ, आईडी यहाँ पे आ रहा होगा, लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ जाकर आप मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हो एंड कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी क्वेरी जो पूछ सकते हो। और ये वीडियो को पूरा देखने के बाद स्टार्टिंग टू एंड आप अपने फ्रेंड्स के साथ, जिसको भी ये नीड है इस वीडियो का, आप उसके साथ शेयर कर सकते हो। तो चलिए आज का ये बहुत ही कमाल का वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आपको पहले से ही पता है कि DGCA online AME exam का फॉर्म फिलिंग का डेट आ चुका है और कुछ दिन पहले ही आया है। दस से पंद्रह के बीच में आपको फॉर्म फिलअप है, उसके बाद एग्ज़ाम में भी शायद जैसे पिछले बार हुआ था, हो सकता है कि दस या पंद्रह दिन के बाद एग्ज़ाम भी हो जाए। तो आज का ये टॉपिक कुछ इसी से रिलेटेड है। सो आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ Module10 CAR के बारे में, Civil Aviation Requirement के बारे में कि आप क्या-क्या आप उसमें पढ़ सकते हो और आप कैसे अपने पूरे मॉड्यूल को प्लान कर सकते हो और किस तरह से आप इस पेपर को निकाल सकते हो। हालांकि बहुत लोग को तो पता होगा जो भी AME बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं, बट जो AME बैकग्राउंड से बिलोंग नहीं करते हैं उनको अगर पता नहीं है कि Civil Aviation Requirement है क्या, Module10 CAR है क्या, तो ये बेसिकली AME ऑनलाइन एग्जामिनेशन का एक मॉड्यूल है जो कि Module10 इसको बोलते हैं। ये है Civil Aviation Requirement। तो बहुत लोग का क्वेश्चन आ रहा था Instagram पे एंड यूट्यूब पे कि Module10 कैसे क्लियर कर सकते हैं। इसी के बारे में बताने के लिए मैं हाजिर हो चुका हूं। और अगर आपने प्रीवियस व्लॉग नहीं देखा है, प्रीवियस वीडियोज़ नहीं देखा है, तो ये वीडियो देखने के बाद प्रीवियस वीडियो भी एक बार चेक मारिए और उसको भी देख लीजिए। सो मैं सबसे पहले बात करता हूँ कि Civil Aviation Requirement क्यों ज़रूरी है हमारे एविएशन इंडस्ट्री में। तो भाई देखो, बिना Civil Aviation Requirement के, बिना रूल्स के आप सिविल एविएशन में एक कदम भी आगे नहीं बढ़ सकते हो। तो सबसे पहला जो स्टेप होता है वो आपको रूल्स के बारे में जानना, एयरपोर्ट के रूल्स के बारे में जानना और बहुत सारे ऐसे रूल्स हैं उसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। तो इस वीडियो में मैं उतना डीप में नहीं जाऊंगा, इस वीडियो में मैं सिर्फ मॉड्यूल का जो सिलेबस है उसको क्लियर कैसे करना है, क्या कैसे प्लान करना है अपने पूरे Module10 को, उसी के बारे में बात करने वाला हूँ। तो सबसे पहला जो प्लानिंग का जो सबसे पहला हिस्सा है, सबसे जो स्टार्टिंग में आपको जिससे स्टार्ट करना है वो है सेक्शन 2 एयरवर्दीनेस। सेक्शन 2 एयरवर्दीनेस क्या, क्या है? सेक्शन 2 एयरवर्दीनेस, सेक्शन 2 एयरवर्दीनेस में बेसिकली जो भी Aircraftmaintenance engineering से रिलेटेड चीज़ है, एयरवर्दीनेस का मतलब ये हो जाता है कि जहाज़ को एयरवर्दी कंडीशन में रखना है, इसके बारे में क्या रूल्स है, क्या रेगुलेशंस है उसके लिए। तो सबसे पहला जो आपको स्टार्ट करना है वो सेक्शन 2 एयरवर्दीनेस से स्टार्ट करना है।
और इसमें बहुत सारे सीरीज़ हैं, तो कौन-कौन से आपको सीरीज़ पढ़ना है ये मैं आपको यहाँ भी लिस्ट आते जाएंगे, आप यहाँ भी देखते जाओ और मैं जो बोल रहा हूँ उसको आप सुनते भी जाओ। तो सबसे पहला जो आपको स्टार्ट करना है वो है सीरीज़ से। तो सबसे पहला सीरीज़ है जो आपको ऐसे तो बहुत सभी पढ़ना है, बट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो इस वीडियो में कवर कर रहा हूँ। तो सीरीज़ में है सबसे पहला बी पढ़ना है आपको, बी से स्टार्ट करना है, फिर सी, फिर E, E part seven and E part eleven, series F part one, three, seven and twenty three, series H part two, series I, M and A A C of two thousand seventeen, series O, R, T and X का सभी पार्ट्स पढ़ने हैं। तो ये था एयरवर्दीनेस सेक्शन टू का। उसके बाद जो इससे आपको अप्रॉक्सीमेटली फाइव टू सिक्स क्वेश्चंस आते हैं। सो, जो सेकंड है वो आपको पढ़ना है वो है C A R one four five. इसमें मेंटेनेंस, रिपेयर एंड ओवरऑल जो एम आर ओज हैं उसके बारे में पूरा डिटेल में आपको पढ़ना होता है। सो, दूसरा जो पढ़ना है आपको सी आर वन फोर फाइव। तीसरा सी आर एम पढ़ना है आपको, कंटिन्यूइंग एयरवर्दीनेस मैनेजमेंट ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पढ़ना है इसमें। चौथा सी आर वन फोर सेवन सिर्फ और सिर्फ बेसिक पढ़ना है आपको। उसके बाद नंबर फिफ्थ पे है सी आर सिक्सटी सिक्स, इसमें सारे नहीं पढ़ने हैं, सिर्फ और सिर्फ बाईस पेज तक, अप टू ट्वेंटी टू पेज तक आपको पढ़ना है। फिर उसके बाद सी आर ट्वेंटी वन, फिर उसके बाद आपको पढ़ लेना है fuel tank safety F T S training, जो कि आपको C R one four five and M के अपेंडिक्स में मिल जाएगा, तो इसको आपको अच्छे से पढ़ना है। तो एट टू टेन क्वेश्चंस यहाँ से भी आ जाते हैं। सो अब बात करते हैं अपना जो आपको एट्थ नंबर पे जो पढ़ना है वो है एयरक्राफ्ट रूल्स एंड एक्ट्स, जो कि बहुत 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 ज़रूरी है। तो आपको एयरक्राफ्ट एक्ट में कौन-कौन सा एक्ट पढ़ना है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि you know बहुत रिपीट होते हैं ये क्वेश्चंस। तो आपको एक्ट में three, four, five, five A, six, eight and nine B पढ़ना है। फिर उसके बाद बात करता हूँ एयरक्राफ्ट रूल्स का। तो आपको एयरक्राफ्ट रूल्स में कौन-कौन से रूल्स पढ़ने हैं, तो आपको रूल्स में two, three, three A, three B, five, six, seven, seven A, seven B, nine, fifteen, nineteen, twenty four, twenty four A, twenty four B, twenty four C, twenty five, twenty five A, twenty eight, twenty nine C, twenty nine D, rule thirty से लेकर थर्टी सेवन ए तक पूरा पढ़ना है। फिर फोर्टी नाइन टू सिक्सटी टू पूरा पढ़ना है। फिर sixty seven, sixty seven A, one thirty three A, one thirty three B and one thirty three C. फिर ये इतना सारा कुछ पढ़ने के बाद फिर आपको आना है S M S safety management system आपको अच्छे से पढ़ना है, जो कि section one series C part one में इसके बारे में पूरा मेंशन किया हुआ है, आप इसको अच्छे से पढ़ सकते हो। फिर उसके बाद जितने भी सी ए फॉर्म्स हैं रिलेटेड टू एयरवर्दीनेस, ये ध्यान रखना है कि बहुत सारे सी ए फॉर्म्स होते हैं तो सब नहीं पढ़ना है, सिर्फ और सिर्फ रिलेटेड टू एयरवर्दीनेस आपको जितने भी सी ए फॉर्म्स DGCA की वेबसाइट में मिल जाएंगे, आपको सी ए फॉर्म्स पढ़ना है। फिर उसके बाद कैप इकतीस सौ एंड कैप तैंतीस सौ आपको अच्छे से पढ़ लेना है। फिर उसके बाद सबसे लास्ट में अगर आपके पास टाइम है तो आप पढ़ सकते हो, अगर टाइम नहीं है तो नहीं भी पढ़ सकते हो। सेक्शन एट का aircraft operation series B part one, series C part one, series S part one, two and four आप पढ़ सकते हो। एंड लास्ट में जो आपको काम करना है ये सारा आप अच्छे से पढ़ लिए, एक बार रिवीजन कर लो, अगर कॉन्फिडेंस नहीं आता है तो फिर से एक बार रिवीजन कर लो। Module ten का सिविल एविएशन रिक्वायरमेंट का कुछ इस तरह से आप प्रिपरेशन कर सकते हो और I hope कि आपका Module ten निकल जाए। तो आज के इस वीडियो में मैं सिर्फ आपको सिलेबस बताया हूँ कि आप स्टार्टिंग टू एंड कैसे कैसे पढ़ सकते हो, बट जैसे जैसे वीडियो आगे मैं देते जाऊँगा आपको तो मैं सेक्शन टू एयरवर्दीनेस से हर एक टॉपिक को कवर करूँगा। तो ये सीरीज़ जो है बहुत ही आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो आप प्लीज़ इसको फॉलो करते रहिए। तो मैं इसी तरह से सी आर का हर टॉपिक को कवर करने वाला हूँ, क्या है क्या नहीं है, जो भी इम्पोर्टेंट होगा वो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। और ये सी आर हो जाएगा, उसके बाद फिर जितने भी मॉड्यूल्स हैं उसको, उसका सिलेबस और उसको कैसे क्लियर करना है और उसका कॉन्सेप्ट्स जो इम्पोर्टेंट है मैं इस चैनल पे लाने का कोशिश करूँगा कि बहुत सारे जो लोग हैं आप में से वो रिक्वेस्ट कर रहे थे कि आप प्लीज़ थोड़ा मॉड्यूल्स के बारे में भी लाओ, तो इसलिए मैं इस वीडियो में आ, सोचा कि चलो आ, मैं एक वीडियो बनाता हूँ। सो I hope आपको इस वीडियो में बहुत अच्छा इन्फॉर्मेशन मिला हो, आप प्रिपरेशन करते रहो। सो, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर लीजिए, जितने भी काम होते हैं सब फटाफट कर दीजिए। और अभी तक अगर आप शेयर करना चाहते हो अपने फ्रेंड्स के साथ तो आप शेयर ज़रूर से ज़रूर कर सकते हो। और उसके बाद अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे Instagram पे पूछ सकते हो। आईडी यहाँ पे आ रहा होगा, लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ जाकर आप मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हो। एंड कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी क्वेरीज हो, आप पूछ सकते हो। सो आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी नए और एक्साइटिंग वीडियो में। Till then do whatever you want to do and yes, stay safe, stay healthy, take care and see you. जय हिंद।